वेल्कम गाईस ओन्द चेनल जही सिविल जही जही सिविल आजे आपड़े आजना वीडियो मां मोहर सर्कल उपर वाद करवाना छिये एक्चुली मोहर सर्कल छे सु बरोबर अन्ने कोई पण आपने बोड़ी आपेली होई इमां सीर स्ट्रेस लागतो होई नोर्मल स्ट्रेस लागतो होई तो ए स्ट्रेस ने रिलेवन्ट आपने मोहर सर्कल कई रिते बनावो बरोबर तो आजे आपने इवस्तु जोवाना छिये तो चालो सरू करिये मोहर सर्कल बरोबर तो एना माटे एक आपने बोड़ी ले लेए अन्ने इना उपर टेंसाइल फोर्स एकस डिरेक्षन मां वाई डिरेक्षन मां अन्ने ओवियस जन्रल केस लेए छिये तेथी शियर फोर्स अथ्वाज शियर स्ट्रेस पन एपलाई करिये बरोबर अन्ने पच्छी एनो मोहर सर्कल बनाविये तो एक आपने बोड़ी लेए हवे आप बोड़ी उपर हुकाओ के आवी रिते टेंसाइल फोर्स एकस डिरेक्षन मां लागे छे बरोबर छे टेंसाइल फोर्स एकस डिरेक्षन मां लागे छे वाई डिरेक्शन मा पण आवी रिते टेंसाइल फोर्स लागे छे यहले टेंसाइल स्ट्रेस बरोबर छे एरिया वड़े डिवाइट करी है यहले के माँ फोर्स इस्ट्रेस माँ कनवर्ट थे जासे वाई डिरेक्शन मा टेंसाइल स्ट्रेस लागे छे औने महत्वनी वस्तु के जन्रल केस नी आपने वाद करिये छे तो शीर स्ट्रेस पण लागी रहियो छे बरोबर शीर स्ट्रेस पण टाव यहनी वेल्यू छे यह लागी रहियो छे तो आपने जी अच्यारे आ जन्रल केस चोही रहिया छी यह यहनों आपने मोहर सर्कल बनावानों प्रयत्न करिये यहनों मोहर सर्कल कई रिते बने तो श्टार्टिंग मां अमुक पोईंट नी चर्चा करी देवा मागीस के more circle नी जहारे आपने वाद करिये त्यारे x direction मा आपने normal stress ने represent कर सू y direction मा आपने shear stress ने represent कर सू बरोबर x direction नी वाद थेगे y direction नी वाद थेगे अने महत्वनी वस्तु काव सौथी महत्वनी वस्तु rnb अने irrigation point of use एक्जाम मा भारम वार पुछातु होए के जी body छे सपोज के आ body छे बरोबर तो येनों आपने आ एक plane ले लेए के जी plane ठीटा डिग्रिये आवेली छे बरोबर अवे आ ठीटा डिग्रिये नोर्मल स्ट्रेस पर लागतो होगा अचे अने shear stress पर लागतो होगा अचे बरोबर तो अवे आ ठीटा डिग्रीनी प्लेनने आपने जहरे महर सरकल मा रिप्रेजंट करवा जाईए त्यारी एक्चूले ठीटा डिग्रीए न रहता टू ठीटा डिग्रीए आपने यहने डिनोट करी सक्ये एतले के जो मोहर सरकल मा 90 डिग्री प्लेन उपर आपने शीर स्ट्रेस अने नॉर्मल स्ट्रेस मेडविये छिए तो इक्चूल मां रियल बोडी मां बरोबर इकेटला डिग्री है आशे तो कि 45 डिग्री है जो 180 डिग्री है मोहर सरकल मां अपने शीर स्ट्रेस अने नॉर्मल स्ट्रेस मेडविये छिए तो इकेटला डिग्री है आशे 90 डिग्री है बरोबर जो नेवु डिग्रिये छे तो 45 डिग्रिये हसे बरोबर छे जो 50 डिग्रिये मोर सरकल मा होई तो 25 डिग्रिये हसे हवे मित्रो आना थी उन्दू आना थी उन्दू परोब आउसा माटे तमने उन्दू आ वाद करवा जैस कानके confusion ना थाए practice थाए आपनी बरोबर छे हवे हुँ एम कव के reality मा आ ठीटा मानी लिओ के 45 डिग्री छे तो इस 45 डिग्री ने मारे मोर सरकल मा रिप्रेजन्ट करवू होई बरोबर 45 डिग्री मा 45 डिग्री के जे real body ने भात करिया थी ये येने मारे मोर सरकल मा रिप्रेजन्ट करवू होई तो इकतली डिग्री है रिप्रेजन्ट था से 90 डिग्री है बरोबर छे जोव काव 90 डिग्री reality मा body मा 90 degree ये आपड़े stress strain find करो छे shear stress अने normal stress तो ये more circle मारे 180 degree जोव पड़ से reality मा 25 degree मारे find करो छे so shear stress अने normal stress obviously resultant of both of the component तो ये more circle मा मारे 50 degree ये जोव पड़ से बरोबर छे तो आ वहुँ तमने भात करतो होई के theta real is equals to 2 theta of more बरोबर आ relation मड़े आ relation हो तमने सुकाम काओ कारण के बो उपयोगी बन से बरोबर ने आ नानी एवी एकजाम आउती हो इन्तों इमा बो उपयोगी बने हवे आ point जोईली था जी आपने एक point जोव अमागी है पणी अत्यारे point ना जोता more circle draw करिये अने पछी त्याती समझवानो प्रहत्न करिये एक चुलमा बरोबर तो आतमे नोट करी ले जो आने उसाफ करवानो प्रहत्न करूछू बरोबर बो महत्वनी वस्तूछे अने जडबती पताई देशू उमे वादकेरी के एक्स डिरेक्षन मा सूरी प्रेजन थतू होई नोर्मल स्ट्रेस अने य डिरेक्षन मा शीर श्ट्रेस बरोबर कई डाउट बरोवर एहीं आपने आपने आ साफ करी लईए हवे आपने more circle denote करिए तो more circle में तमने वाद के रिती सूच है कि पेला आपने y axis बना विए पढ़े एक सक्सिस बना विए बरोबर अने एक सक्सिस ने आपने sigma x एक सक्सिस उपर सू रिप्रेजेंट करवाना छिए normal stress y axis उपर shear stress यलेके tau रिप्रेजेंट करवाना छिए बरोबर अने जी यां right hand side यलेके positive आ एक सक्सिस छे निया tensile stress बरोबर tensile stress रिप्रेजेंट थाई अने आ नेगेटिव जी एक सक्सिस छे बरोबर तिया compressive stress रिप्रेजेंट थाई परन्तु आपने जी अतियार केस लिदो छे e केवो छे केवो छे मित्रो जो हो तमे आया 2 एक स्ट्रेस यलेके sigma x अने sigma y बनने केवा छे tensile छे यले कई अक्सिस उपर रिप्रेजेंट करवानू थाषे फक्त आ पोजिटीव अक्सिस उपर रिप्रेजेंट करवानू थाषे बरोबर हवे एक वस्तु तमने कव sigma x नी बेल्यू धारीलियो के 5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर छे 5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर छे sigma y नी बेल्यू धारीलियो के 20 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर छे बरोबर तो 5 ने आपने यहां डिनोट करिये 20 ने आपने यहां डिनोट करिये बरोबर हवे इ बन्ने ने related केवाई के shear stress नी value धारीलियो के किटली राखवी छे तो 10 kN per m2 एनी value छे तो 10 kN per m2 आपड़े उपर खेचिये औने 10 kN per m2 आपड़े नीचे खेचिये बरोबर छे अने हवे के वाई के भात करू हूँ तमने या आप बन्ने point ने joint करिये और center लईए आटली चाप लईए किटली चाप लईए आटली चाप लईए औने center राखिये औने पच्छी के वाई के circle draw करिये बरोबर पच्छी circle draw करिये तो आज ही circle बैनू it is nothing but it is moher circle अवे जी महत्वनी वस्तु exam point of view अने तमारा mind मां strike थाई सके यी वस्तु सू तो तमें obviously जोता हूँ major principal stress अने minor principal stress तो मित्रो आज ही moher circle उपर थी आपने major principal stress अने minor principal stress कई रीते खबर पड़ से कोनी उपर थी आप मोher circle उपर थी तो चालो ही जोई लेए तो बैं वस्तु आपने जोता हूँ sigma x ने x major बरोबर छे sigma x minor अब यह आपने जोता हूँ major principal stress अने minor principal stress हवे अई थी हूँ तमने भात करू आ जिरोथी जिरोथी लेए आजी circle end थाई छे येटलू जी dimension होई graphical method मां graph मां तो यहूँ थेग्यू sigma major बरोबर छे sigma major थेग्यू अने आजी सवथी ओछू dimension मड़े बरोबर यहूँ थेग्यू मित्रो sigma minor थेग्यू तो आ महत्वनू छे हवे सवथी महत्वनी वात काओ तमें विजो एक टम साइमपड़ो होसे के maximum shear stress आ टम तमें सांपड़ेलो जासे ओवियसली सामपड़ियो से maximum shear stress कोने केवाई परन्तु आ ग्राफ उपर थे तमने देखाई जे maximum shear stress हा हूँ गोती देऊ तमने ओके maximum shear stress एटले आज जी shear axis छे shear stress नी जी axis छे एनो maximum ordinate तो क्या मड़े छे एई या मड़े जे सवथी टोच उपरहियां सेंटर मां तो जी आ वस्तु थेई ने आइटलो आइटलो पाट आने तमें मेजर करी लिए ग्राफ मां बरोबर छे तो या हूँ बनी जाए त मने भात करी और एह ऊँए कैस्त ने एक अएमारे प्याथ तरुम्धे एक लिए नने मिट्मप्ध यह को उतो तो रतोद ने कि नो तो बर्रो बर तो येनो अमतलब सु थी तो कि आटलो ई आटलो ई आटलो ई लेंद्थ चही सिग्मा-एक्स छे बर्रो उबर न्याति लाइन आ ईया सुधिelfार सिग्मा-वाइ च्छे बर्रो बर हवे एक चुलमा हूँ तमने काओ मारे तो सू मेडव भी छे आ रेडियस मेडव भी छे बरोबर मारे मेडव भी छे सू आ रेडियस मेडव भी छे तो इए रेडियस हूँ यी तमने कईदाओ यहनी वेल्यू केटली आवसे रेडियस नी इए रेडियस नी वेल्यू केटली आ केटलू होसी रेडियस बरोबर, तो केवाई के, आटलो जी भाग केवाई, आटलो डाइमेंशन छे, अने आटलो डाइमेंशन अनी बेहिनो, कंड यी बेहिनो तम्हें वर्ग नो अंडरूट कर नाखो, बरोबर छे, तो आटलो डाइमेंशन केटलो होसे, तो केवाई के, शिगमा y by 2 १ थासे, अटलो वागग १ो थासे सिगमा x-2 १ बरोबर अने पछी, आतो टाव xy के जी आपने लगावेलू छे, बरोबर तो यी 2 १नो तमे सरवाड़ो करो, टाव xy बे वर्ग करो बरोबर अने यहनू अंडरूट कर नाखो तो यहा सू मढ़ी जो आपने रेडियस मढ़ी गई खबर पेड़ी आपने सूँ मढी, रेडियस मढी गै, अनी रेडियस बरो बर्सु धाइगी ताव, मेक्स, अने सवथी महत्वनी वस्तू, आमा आजी वर्टिकल अकसीस छे, मित्रों वर्टीकल अकसिस, वर्टीकल अकसिस उपर सू लागे, σिगमा, x लागे, सिगमा, y लागे то तमने प्रश्न थावो जो यह कि आमाँ वर्टीकल अकसिस कही छे तो जी आ तमने करण प्रकार्नु देखाई, डाइयागोर अाल, इपोते वर्टीकल अकसिस छे अवे तमने साबित करी दो जो इ वर्टिकल अक्सिस ने तमे एक्स अक्सिस मा रिप्रेजन्ट करो तो बरोबर तो निया तमे आ सिग्मा वाई जोई रहिया छो बरोबर छे सिग्मा वाई जोई रहिया छो बरोबर अने जी वाई अक्सिस मा रिप्रेजन्ट करो तो तमे शीर पण जोई रही आच वहाँ बरोबर छे shear stress पण जोई रही आच वहाँ तो आ जी plane थही गए वरोबर आप जी plane थही गए ही कई plane छे horizontal plane छे तो आ plane कई असे इ vertical plane असे तानके आ पाट तमें यहने नीचे रीप्रेजन करशो बरोबर छे तो इसू sigma x बतावे छे के जी आ वर्टिकल प्लेन उपर सिग्मा एक्स लागे हवे जी आ डायागोनल छे आटलो एने तमें सामें रिप्रेजेंट कर सो तिया टाव एक्स बतावे छे के जी आयां पन टाव एक्स लागे छे बरोबर छे तो आ वर्टिकल प्लेन थे गई आजी प्लेन थाई गई इकई छे प्लेन तो के वोरिजन्टल प्लेन बतावे छे अने आजी प्लेन उपर नहीं डायागोनल नूछी एकई प्लेन बतावे छे तो के वर्टिकल प्लेन बतावे छे वर्टिकल प्लेन बतावे छे वर्टिकल हवे आबी प्लेन वच्चे एक्च आ वोरिजन्टल प्लेन छे वोरिजन्टल प्लेन तमने अजी व्यवस्तित बतावी तो बरोबर आ वोरिजन्टल प्लेन छे अने जी यलो कलर थे यहां बतावे यहां वर्टिकल प्लेन छे वर्टिकल प्लेन उपर सिग्मा एक्स लागे छे अने टाव इतो बेज सेमत लागे अने होरिजंटल प्लेन उपर बरोबर हुँ लागे छे सिगमा भाई लागे छे अने टाव लागे छे बरोबर तो यहा वचारेनों एंगल जुओ 90 डिगरी थे यो केतलो थे यो 90 डिगरी रियालिटी मा 90 डिगरी छे बरोबरा पड़नतु त्यारे तमें मोहर सरकल मा जो त्यारे यंगल केतलो थे 180 तो इवस्तु आपणे यहा याद राखवानी छे बरोबर छे तो मोहर सरकल ने अपने कई सक्ये के आवी रीते यहने समझी सकाए बरोबर महतों नी वस्तिव सूचे फरीथिवू रिवाइस करवा मागी एक सक्सिस नोर्मल स्ट्रेस ने रिप्रेजेंट करे छे बरोबर जी एकस अक्सिस छे आनोर्मल स्ट्रेस ने रिप्रेजेंट करे छे वाई अक्सिस नी वाद करूई शियर स्ट्रेस ने रिप्रेजेंट करे छे बरोबर अने जी सिग्मा एकस सूचे इमे तमने बताईवू सिग्मा वाई सूचे बरोबर अने shear stress ने आपणे उपर σिग्मा x अने सिग्मा y नी उपर अने निचे ड्रो करवाना होई छे बरोबर पछी इबनने point ने आपणे connect करिये यहनु center लईये बरोबर आजी ordinate लईये अने पछी चाप मारिये बरोबर एटले circle जी बनसे एने जा आपणे more circle कहिये छे more circle पर्थी जी नानामा nano ordinate छे बरोबर x axis उपर एने आपणे minor principal stress कहिसू जी मोटामा motor ordinate छे एने आपणे major principal stress कहिसू बरोबर maximum shear stress नी जी में वाद कहिरी ती e is equals to radius थासे बरोबर radius of the more circle and radius of the more circle is equals to under root of sigma x sigma x अने y सू छे इस समझीलियो अहिया sigma x अने sigma y मेजर अने minor principal stress नथी sigma x एटले आपणे horizontal stress लगाविया छे e sigma x छे sigma y एटले vertical जी आपणे body उपर लगावी रहा छे बरोबर आ वस्तु mind मां clear होवी जोई आ imagination clear होवी जोई अने जी minor ने बतावता होई इने इस sigma 2 बड़े बतावता होई 1 एटले major अने 2 एटले minor अने tau xy सू असे यहा maximum shear stress नथी tau xy इजी आपणे लगावी रहा छे यह body मां जेमक्या यह टाव बताईवु छे बरोबर आजी आ tau xy थेग्यों समझ बएड़ी tau xy छे सू जी आपणे बोडी मां लगावी रहा छे यह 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 यहने तो tau xy केवाई छे तो आ वस्तु पकड मां आवी जोई यह बरोबर अने सवती महत्वनी में वाद केड़ी के theta of the real body is equal to 2 theta of the moher circle बरोबर आ वस्तु अने में तमने किदू के जी आ प्लेन तमने त्यारे वह यह गुलाबी कलर थी तमने बतावु बरोबर आजी गुलाबी कलर के जी अतियर ब्लू मां कंड़ड थेग्यों छे इसू छे horizontal plane छे में तमने नो किदू horizontal plane छे यह तमने कई रीते खबर पेड़ी आजी plane ने आजी axis ने आजी बईनी बरोबर के जी एक plane बतावे छे बरोबर येना component ने येना projection ने अपण एक्स अक्सीस उपर प्लोट करिये येले आपने हूं बतावे आजी sigma y बतावे छे अखो sigma y अने तम्हें जू ओ sigma y क्या लागे छे horizontal plane उपर लागे छे ने बरोबर अने यहने तमें x एल्ले के तमें y axis माप्लोट करो एल्ले टाव बताव से बरोबर अने के टाव पर लागे छे यह अईर यह टाव तो ची sigma y लागे छे आसीज आपने खबर पड़ी गए के इप्लेन काई छे ओरिजेंटल प्लेन अने आ वर्टिकल प्लेन थासे बरोबर तो यहनों एंगल तमें जोई शको एकसो एसी डिग्री इब्लेई वचारेनों एंगल छे परन्तु रियालिटी माँ एंगल केटलो छे आजी ओरिजेंटल अने वर्टिकल प्लेन वचारेनों 90 लिग्री छे बरोबर तो आ मोहर सरकल थेग्यू बरोबर आवी रिते ने आपने समझी सकाए नेक्स्ट लेक्चर मां आगड़नों तमें जी विडियो जो हो बरोबर यहमां आपने जी एक्जाम पॉइंट ओफ यू अलग-अलग मोहर स याध राखवानी छे मरोबर ढ़ यी फोर्मुला थी आपने दरेक टेस मां सिघ्मा एक्स सिघ्मा बाय अने टाव नी व्यल्यू मुकी ने आराम थी मेडवी सकी ए वरोबर ठीटा नी value मुखे तो ठीटा नी value सपोज के sin ठीटा होई तो ठीटा 90 degree वन था तो होई वरोबर तो 90 degree जी अपने value maximum मड़े तो इस maximum normal stress का तो maximum shear stress इस next lecture मा जो सु तो आखो आजी more circle नूँ आजी more circle कई रीते के वाए एक सक्सिसू रिप्रेजन करे वाई सू मा छे मरोबर यी more circle मा कई रीते रिप्रेजन्ट थाई इमें तमने बताई horizontal plane वड़े vertical plane वड़े मरोबर छे तो आपने नाननना points जो या next lecture मा मड़िये जै हेन जै भारत